सबसे पहले आनंद दुबे जी, मैं आपसे शुरुआत करना चाहता हूं और मेरा सीधा सवाल, क्या इस घटना को टाला नहीं जा सकता था? आरोप ये लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने, खासतौर पर सांसद और जो वहां के लोकल सांसद और मंत्री के बेटे ने किसानों पर गाड़ी चढ़ा दी। क्या हकीकत है इसकी?
देखिए, सबसे पहले तो मैं ये बताऊं कि ये घटना बेहद दुर्भाग्यपूर्ण है, बहुत ही दुखद है और इस घटना पर किसी भी किस्म की राजनीति नहीं होनी चाहिए, पहली चीज। दूसरी चीज ये है कि मामला पूरी तरह से जांच के दायरे में आ चुका है, न्यायिक जांच के भी आदेश दे दिए गए हैं। इसके एक एक पहलू, एक एक बिंदु की जांच होगी, किसकी गलती थी, कैसे हुआ, क्या हुआ, तमाम तरह के बातें निकलकर सामने आ रही हैं। और मैं बड़ी ही गंभीरता से इस बात को कहना चाहता हूं कि यह मामला जिस तरह से बताया या दिखाया जा रहा है उसमें कई एंगल निकलकर सामने आते हैं। और मैं स्पष्ट तौर से यह कहता हूं कि उत्तर प्रदेश में माहौल को खराब करने की यह एक सुनियोजित साजिश का हिस्सा है, ये एक टूल किट साजिश का हिस्सा है।
मेरा सीधा सवाल है आनंद जी, मुझे बताइए, केंद्रीय गृह राज्य मंत्री के बेटे ने क्या किसानों पर गाड़ी चढ़ाई, हाँ या नहीं?
किस तरह से उत्तर प्रदेश में आने वाले समय में
सीधा जवाब दीजिए ना, इधर उधर क्यों भाग रहे हैं? हमको भी पता है गंभीर है, हमको भी पता है ऐसी घटना नहीं होनी चाहिए, और अगर चुनाव है तो राजनीतिकरण होगा।
नहीं, देखिए, नहीं नहीं, मैं इधर उधर दीप नहीं नहीं दीपक जी देखिए, यही मैंने कहा कि यह जांच का विषय है कि गाड़ी चढ़ाई गई या क्या हुआ उस घटना में। देखिए, अभी हम कुछ कह दें और कल की डेट में जांच में कुछ अलग चीजें आए तो वो ठीक नहीं है। पूरे घटनाक्रम की जांच हो रही है, वहां पर जो कुछ भी हुआ है वो एक एक बिंदु की जांच की जाएगी। माननीय मुख्यमंत्री जी ने भी इसके आदेश दिए हैं और जो भी किसानों की मांगे थी, जो भी दूसरे पक्ष की मांग थी, उसको जो है सुना गया है और उसके हिसाब से फैसला लिया गया है। तो बहुत जल्द जो है इसकी जांच रिपोर्ट आएगी और दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा।